तो देखिए हमारा राजिस्थान जिसमें हमने 6th class कंप्लीट कर ली, 7th class जो है वो भी हमने कंप्लीट कर ली है 6th के question answer मैंने आप लोगों को करवा दिये अच्छे से उसके बाद ही 7th class जो है वो अब start होने वाली है तो आज से ही हम start करेंगे 7th class की question answer जिन बचों ने reading नहीं की है books की तो please करियेगा 6th और 7th की playlist में डाली जा चुकी है question answer जो है वो भी आप लोगों को मैंने यहां पर करवा दिये हैं और एक भी paragraph में से question जो है वो नहीं चूटेगा आप लोगों का सारे question मैं include करती हूँ ताकि आपका कोई भी chapter जो है वो इस तरीके से अधूरा न चूटे और आपके exam में आपको भरपूर फायदा मिल सके तो देखिए हम लोगों ने course जो है वो start कर दिया है और राजिस्तान की history जो है वो आधे से भी जादा जो है वो complete हो चुकी है हाला कि test जो है वो दो बार लिये भी जा चुके हैं तो यदि आप लोग बाद में लेते हैं तो आपका ही नुकसान होता है और उसका reason क्या है कि बहुत सारी चीज़े जो है वो पहले करवा चुके होते हैं और धीरे धीरे ही वो चीज़ें याद बच्चों को हो भी जाती है और test जो है उससे भी आप लोग वंचित रह जाते हैं तो इसके लिए जरूरी है कि आप लोग तयारी अभी से ही करिए और जो वास्त में तयारी करता है तो वो starting से ही करता है बीच में से नहीं करता है और नहीं बहुत ज़्यादा बाद में करना start करता है और यदि आप government job लेना चाते हैं तो तयारी जो है वो आपको अभी से ही start करनी चाहिए वरना आपका time और पैसा जो है वो दोनों ही खराब हो जाता है ठीक है तो देखिए course जो है उसका amount जो है वो इतना अधिक नहीं रखा गया है क्योंकि जितना आप market से जाकर books collect करेंगे वो मैं आप लोगों को करवा रही हूँ जिसमें मैं आप लोगों को videos, handwritten notes यहां तक की जो RBSC के question answer है और हमारा राजिस्थान की question answer इनकी PDF सभी कुछ वहाँ available आप लोगों को हो रही है तो जो बच्चे starting से जुड़ चुके हैं उन लोगों को पूरा फायदा मिलेगा और य यहां से जो है first paper कर रहे हैं लेकिन second paper में भी उनको help मिलेगी ठीके तो चलिए आज हम start करते हैं 7th class का first chapter यहाँ पूरा chapter जो है वो question answer format में आप लोगों को मिलेगा तो question 1 देखिए राजिस्थान के कुल शेत्रफल के कितने भाग पर 1 है तो यहां दसवे भाग पर 1 है next देखिए राजिस्थान में सरवादिक वन कहां पाये जाते हैं तो यहां पर सरवादिक वन राजिस्थान में उदेपूर जिले में पाये जाते हैं राजी स्थान में सबसे कम वन शेत्र किस जिले में पाया जाता है तो सबसे अधिक उधैपुर में और सबसे कम जो है वो चूरू जिले में पाया जाते हैं तो दिखिए चैप्टर जो है वो बहुत अच्छे से यहां पर आप लोगों को क्लियर होना चाहिए आप लोगों ने यदी नहीं पढ़ा है तो पहले वहाँ पर पढ़िये जो मैंने आप लोगों को पढ़ा दिया है तभी आप इन question के answer जो है वो दे पाओगे और जो बच्चे नहीं भी पढ़ पा रहे हैं उनके पास यदी समय की कमी है तो कोई बात नहीं इन question answer से आपका पूरा chapter जो है वह cover होता है नेक्स्ट दीखिए राजिस्तान में वनों को कितने भागों में विभाजित किया गया है तो वनों को यहाँ पर तीन भागों में बाटा गया है आरक्षित वन, सुरक्षित वन और आवर्गीक्रत वन जिस वन शेत्र पर सरकार का नियंतरन होता है तो वह क्या कहलाता है तो वह कहलाता है आरक्षित वन शेत्र जहां पर सरकार का पूरा का पूरा control होता है जहां अपनी मर्जिस जो है जानवरों को नहीं चोड़ सकते हैं, चरने के लिए नहीं वहाँ पर पेड़ों को काट सकते हैं आरक्षिद वन्शेत्र के अंदर किसका प्रतिबंद होता है? तो यहां पर पसू चराने, लकडी काटने पर प्रतिवन होता है, जो कि सरकार के कंट्रोल में है, राजिस्थान की कुल वन शेत्र का कितना भाग आरक्षित वन शेत्र है, तो राजिस्थान में लग भाग एक दिहाई भाग जो है, वह आरक्षित वन शेत्र है, ठीके, यहां पूरा सरकार का कंट्रोल है, यहां ना तो पशू चरा सकते हैं, ना ही लकडी काट सकते हैं, वह वन शेत्र जहां कुछ नियमों के तहत लकडी काटने और पशू चराने की अनुमती दी जाती है, तो वो क्या कहलाते हैं, तो उस शेत्र को कहते हैं सुरक्षित वन शेत्र, जह के लिए पर्मीशन ली जाती है ऐसे शेत्र को कहते हैं सुरक्षित वनशेत्र वहीं हमने अभी देखा था कि बिल्कुल भी ना तो लकड़ी काट सकते हैं ना ही पसू चरा सकते हैं तो ऐसे शेत्र को क्या कहते हैं आरक्षित वनशेत्र जिस वनशेत्र पर सरकार का नियंतरन ह वो क्या कहलाता है तो वह आरक्षित वनशेत्र कहलाता है अभी मैंने ये बताया था राजिस्दान के कुल वनशेत्रपल का कितना भाग पर सुरक्षित वनशेत्र इस्तित है तो यहां पर एक तिहाई भाग पर तो आरक्षित वनशेत्र है वहीं पर 50% से भी कम भाग पर सुर कारी प्रतिबंद नहीं होता है तो वह क्या कहलाता है तो जहां पर कोई भी कंट्रोल नहीं होता है सरकार का वह आवरगी करत वनशेत्र कहलाता है तो यह सबी डेफिनिशन जो है वो आपको याद रखनी है एक्जाम में आपके पूछ ली जाएगी कौन सी परवतमाला राजिस्थान को दो भागों में बाड़ती है तो वह है अरावली परवतमाला जिस भी एक्जाम में आपके राजिस्थान के जीके में जोगरफी पूछी जाती है तो वहाँ आपके यह चैप्टर जो है वो बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट रहते हैं पढ़नी पढ़ेगी 6 से 12 तक की आपको RBSC की बुक्स जो है वो पूरी पढ़नी होगी graduation तक पढ़नी होगी क्योंकि syllabus में ही दिया हुआ है कि 2nd grade के exam की यदि आप तयारी कर रहे हैं तो आपको 12 तक ही नहीं बलकि graduation तक पूरी करनी पढ़ेगी और मैंने जो notes करवाए हैं तो उन notes में आप लोगों को graduation तक का पूरा मिलता है राजिस्तान में भोगोलिक द्रस्टी से वनों को कितने भागों में विवाजितन किया जा सकता है तो यहाँ पर हम तीन भागों में बाट सकते हैं राजिस्तान में भोगोलिक द्रस्टी से वनों को कितने भागों में तीन भागों में बाट सकते हैं नेक्स्ट देखिए कोशन 14 है उस्ट कटिवन्दिय कंटीले वन कहां पाय जाते हैं तो यह है राजिस्तान का जो सुष्क भाग है और अर्द सुष्क भाग है जहां पर जल का अभाव है तो वहां पर कंटीले वन जो है वह पाय जाते हैं जहां तापमान बहुत ज्यादा और वर्षा जो है कम है राजिस्थान के सुष्क और अर्द शुष्क भाग में कौन से जिले हैं तो जो राजिस्थान का मैप जो आप लोगों ने याद किया हुआ है और यदि नहीं किया है तो याद करिए कि जो इसका पक्षमी भाग है राजिस्थान के मैप में देखेंग और इसके अलावा जोदपुर, जुन्जुनू, सीकर और जालोर राजिस्दान के शुषकु और अर्द शुषकु भाग में कौन से वन पाये जाते हैं तो क्या बताया मैंने यहां कंटीले वन पाये जाते हैं रोहिडा, खेजडी, धोकडा, बैर, बबूल, कैर और नीम राज्य ब्रक्ष कौन सा है अब इस question में भी कई जो बच्चे हैं जो confused हो जाते हैं तो यहाँ पर जो राज्य ब्रक्ष है वह कौन सा है खेजडी का ब्रक्ष राज्य स्थान का राज्य पुस्प कौन सा है तो याद रखिएगा राज्य ब्रक्ष कौन सा है खेजडी और वही पर राजी पुस्प यानि फूल जो है वह है रोहिडा का फूल है ठीक है नेक्स्ट देखिए राजी स्थान में शेवर घास कहां पाई जाती है तो यह है जैसल मेर में पाई जाती है उष्ने कटिवन्दिय सुष्क पतजडवन को अन्य किस नाम से जाना जाता है तो इन्हें हम मानसुनी वन कहते हैं मानसुनी वन कहलो चाहे उष्ने कटिवन्दिय सुष्क पतजडवन कहलो तो एक ही बात होगी उसने कटिवन्दिय सुस्क पतजडबन कहां पाये जाते हैं तो ये वन जो हैं वह है बासवाडा, दुंगरपुर, उदैपुर, चित्तोरगड, कोटा, जालावाड, अलवर, अजमीर, जैपुर, सवाई माधवपुर, करोली, बून्दी और टोंक में तो राजिस्तान का दक्षिनपूर्वी भाग है वहाँ पर हमें उसने कटिवन्दिय सुस्क पतजडबन मिलेंगे उसने कटिवन्दिय सुस्क पतजडबन में कौन से पेड़ पाये जाते हैं तो यहाँ बर्गद, तेंदू, सालर, महुआ, गूलर, सागवान, धोक, ढाक, साल, सीताफल, बास, आमला, आम, नीम, सीसम ये सभी पेड मिलेंगे नेक्स्ट दिखिए कुश्यन 24 अर्द उष्ण कटिवन्दिय सदावाहर वन कहाँ पाये जाते हैं पहाडी में उचाई वाले भागों में पाये जाते हैं आबू परवतिय शेत्र में जो हमेशा हरे बरे रहते हैं ऐसे वनों को हम कहते हैं सदावाहर वन तो कहाँ पाये जाते हैं राजिस्थान में आबू के जो परवतिय शेत्र है जो की उचाई वाला भाग है वहाँ पर हमें अर्दू उश्न कटिवंदिय सदावहारवन मिलेंगे अर्दू उश्न कटिवंदिय सदावहारवन में कौन से ब्रक्ष मुकतेफ पाये जाते हैं तो यहां पर आम, बांस और साघवान ऐसे जो शुथ रख्ष हैं वो हमें मिलते हैं next दिखीए कोशन 26 है राजिस्थान में कितने राष्ट्रिय उद्यान हैं राजिस्तान में कितने राश्ट्रिय उध्यान हैं, तो यहां तीन राश्ट्रिय उध्यान हैं, केवला देव राश्ट्रिय उध्यान, रंधंबो राश्ट्रिय उध्यान और मुकुंदरा हिल्स राश्ट्रिय उध्यान. केवला देव राश्ट्री उद्यान कहां इस्तित है तो यह भरतपुर जिले में इस्तित है केवला देव घणा पक्षी अभ्यारण में कौन सी मुख्य प्रजाती पाई जाती है तो भरतपूर के केवला देव घना पक्षी अभ्यारण इसमें कौन सी प्रजाती मिलेगी साइबेरियन क्रेन, बगुले, बया, कोयल और पटेर जिसमें साइबेरियन क्रेन जो है वो बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है ये आपको याद रखना है रण थंबोर राष्ट्रिय उद्यान कहां इस्तित है तो यह सवाई माधव पूर्जले में इस्तित है राजिस्थान का कौन सा अभ्यारन भारतिय बाग के लिए प्रसिद्ध है तो रण धंबो राष्ट्रिय उद्यान जो है वो बाग के लिए प्रसिद्ध है तो चलिए यहीं तक हम करेंगे आज question 30 तक और उसके बाद यहां से next question next video में करेंगे Thank you झाल झाल